कि मोटा भाई कौन से चोरी की प्लानिंग कर रहा है बहुत सही बिर्यानी बनिया जाके खा ले जा खाई ले मुझे बिर्यानी बिर्यानी ने नहीं खानी है एक अंदर वाली बात बतानी है आप इधर खुप चेम्याओने क्या है तो मुझे गलत मत समझना हो लेकिन सुबच जैसे आप आफिस में जाते न मैडम किसी को मिलने जाती है और साम को वापस आती है जो आप बखवास कर रहा है खबर हती सर आप यकिन नहीं करोगे ये देख रहे हैं ये सब नए पड़दे दुकांदार ने मेरे सामने लगाए है उस दिन भी मैडम साम को घर लोटी थी लेकिन उन्होंने आपसे कहा कि उन्होंने खुद अपने हाथ से पड़दे सिले रोज रिक्षा में बैटकर किसी को डूणती रहती है सारे नौकरों को छे बज़े तक की छुटी भी दे देती है किसी ना किसी बाहने मुझे भी घर से निकालती है साम को सब के आने से पहले वो घर पहुंच जाती है वो बिर्यानी भी उन्होंने नहीं बना साबदाने की खिचटी के लिए साबदान लभून हलो हो आप ने अभी रिसेंट्ली आपने शो में छिकन बिर्यानी की रीचिपि दिखाई थी बिर्यानी बिर्यानी के बारे में क्यों पूछ रहे है तू बनाएगा क्या शंञ सह कुछने वमी क्अले फॉन करेश ून्न करती है किसने का मेरे पास काम नहीं है, सुबह से मैं कितना बिजी है, मालूम है? सत्या, आज तुमने बिर्यानी ज्यादा नहीं खाए कुद का पकाया में कितनी बार खाएगी, आज लंच में भी बिर्यानी था सुबह से मैंने कितना सारा काम किया है, मैं बहुत तक गई है अब मेरे को सोने का है, कल बात करते, गुड नेट लेकिन सुबह जैसे आप आफिस में जाते हैं, मैडम किसी को मिलने जाती है और साम को वा पसाती है ये सब नए पड़दे दुकांदार ने मेरे सामने लगाए है उस दिन भी मैडम साम को घर लोटी थी, लेकिन उन्होंने आप से कहा कि उन्होंने खुद अपने हाथ से परदे से ले, और वो बिर्यानी भी उन्होंने नहीं बनाई थी सत्या हम जाए है अलो तो सन इनलो बोल रहे है हाँ मैं यू कईसे हो बेटा फिट अन्फाइन शू आप और अंकल कासे है हाँ हम लोग सब ठीक है बवध दिन से सत्या से बात नहीं हुआ मैने लैंड लाइन पर फोन लगाया पर किसीन फोन उट्टाया नहीं अभी ट्राइ किया पर लगा नहीं टेंशन मत लीजिए दो दिन के लिए लीव ली थी हिल स्टेशन घूमने गए थे वहां नेटवर्क की प्रॉबलम थी ओ ऐसा क्या अभी सत्या नहाने गई है जैसा ही बहार आएगे आपसे बात करवा दोंगा ऐसा कोई जरूरी नहीं है त तुमसे बात हो गया तो दिल को तसल्ली हो गया ठीक है बाई है यह नून नंबर किसका है हेलो हेलो मैडम क्या आप घड़ी-घड़ी मुझे फोन कर रही है मुझे डिस्टरब मत कीजिए जैसे हूँ आएगा मैं आपको फोन करता हूं ठीक है फोन रखिए प्लीज बाई तु क्या बात कर रहे है तेरी किसी भी बात पर भरोसा नहीं बैठ रहा है मेरे को मैं भी उतना ही हैरान हूं लेकिन इतना तो कंफर्म है कि रोज सुभा वो कहीं नहीं जाती जरूर है कुछ तो गड़बड है एलाए तुने बोला के दिन में वहां कोई भी सर्वंट नहीं रहता है लेकिन तू तो रहता है ना कुछ तो देखा होगा तूने नती जोयू काम के बाहने मुझे भी बाहर भेज देती है और बोलती है छे बजे के पहले घर माता ना समझा मतलब इस समय भी घर पे कोई नह कर देख रहीम का केस तेरे कोई सौल्व करने का हो अगर चोटी बड़ी बात पर अपसेट होगा ना तो केस पर से तेरा फोकस हट जाएगा बोल देता हूं जो भी उलजन है उसको आज ही खतम कर यह जूल जूल रहा है अपने अपना दर्वाजा भी खुला है मतलब उंदर रहा है कुछ तो लो जाए भाए yes maybe she'll feel so guilty she'll never make me celebrate the holidays again so your evil plot here is to buy your girlfriend a present? that's right if she turns a property ऐसा क्या देखर एला है अपन को माफ़ कर यह टेंशन अपन की जान ले लेगी कौन है वहाँ मसकली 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 क्या देखरा भै अो अपन रहीं इसने भी किया उस्कुट्य के बच्चे को स्कंजल्व को कब पक्रेगा तो है यह बहुल अपन को नहीं मालूम अपन को काहे को मारा कौन मारा पर अपने को पता करने का है तू अपन को बताएगा कौन मारा अपन के कातिल को पकड़ने की जगा अपना निगा करके सुकून से चोरू के साथ चल से मना रहे तो बेगेरत यह उसको धून जब तक अपन क्या खोने को पकर के नहीं लाएगा जब तक अपन तरे वीवी का बदल जहार डाम निकलेगा कि मेज़कों के विशुपर convenience क 199 1000 है अबच्पन की तराग भीटने मुफरादी जढ अधाए तुमारी स्कुलिंग नहाँ से होईए? नेमेरी स मैट्रिकूलेशन वहाँ के प्रिंसिपल का नाम? नपस्मय के लिल है तुम्हारी बेस्ट फ्रेंड का नाम? अंजली रहीम को जानती हो? रहीम रहीम तुम्हें वो याद है? आँ बताओ उसका नाम मैंने शीवा की फाइल में पढ़ा था शीवा से शादी करने से पहले तुम किसी और से प्यार करती थी? नए अपनी स्कूल में या कॉलेज में? नए कभी कोई अफेर नहीं था कोई ऐसा इंसान जो तुम्हें पसंद करता हो? कॉलेज में एक लड़का था जो मुझे फॉलो करता था उसका नाम? राहुल राहुल? या रहीम राहुल फिर क्या हुआ? एक दिन माही न उसको डाटा पुलीस का दाम की दी पर नहीं सुद्रा एक रात को उसने गर पर फोन किया उसने बहुत सारा खरी कोटी सुनाया और फिर उसके बाद मैंने दुबारा उसको कभी नहीं देखा डॉक्टर Mr. Shiva पूछने पर उसने अपने स्कूल और कॉलेज फ्रेंड्स, टीचर्स, इन सब की डीटेल्स बड़ी क्लैरिटी से बताई अगर वो किसी रहीम को जानती तो उसे जरूर याद आता तो इतना तो कंफर्म हो गया कि वो पहले से रहीम को नहीं जानती अपनी पत्नी के साथ रहीम के मर्डर केस को डिसकस करना बहुत बड़ी भूल थी आप तो अपनी इंवेस्टिगेशन में बिजी हो जाते लेकिन आपकी वाइफ घर पर बैठे 24 गंटे हर वक्त रहीम की डेथ के बारे में सोचती रहती इट कुड़ बी अ सीरियस मैटर देखे मिस्टर शिवा हमारा ब्रेन एक कंप्यूटर जैसा है हम जो भी इंफरमेशन उसमें फीड करते हैं वही थौट प्रोसस बन जाती है और आपकी वाइफ सत्या ने रहीम का केस दिमाग में स्टोर कर लिया है मेडिसन से मेमरी तो सप्रेस हो जाएगी पर आप कोशिश करें कि सत्या का माइंड रहीम के बारे में ना सुचे मेरा सन आ गया हाई अमा हाई डिक्रा हाई नहीं नती चाली सकती अभी गिर जाती तो नहीं रहे कंटरोल नहीं कर पाई तुने कहा था ना कि तु छेवेने के बाद आएगा लेकिन तु चल्दी आ गया इसलिए अरे बहु भूल तु नहीं कि मुझे ऐसा काईसा भूलेगी मैं ठीक हूं आप कैसी है अपनी शेतान बहु को परक भी नहीं पाई हलो सेट जी इधर आओने तु इधर नहीं पद्रेश से चाला की मारी बात सांपड़ो जैसे ही मैडम ने इस घर में कदम रखे अपकी मम्मी के कदम डगमगा है मतला मैडम डायन है और का बंजरा बंद रख सासुमा टीवी शो का इसा चल रहा है खुद के क्या तारीफ करूं अब तक 25 लांगवजिस में डब कर चुके हैं मेरे बावर्चिशों को अभी दो और चैनल्स को ओफर आया है पर मैंने रिजेक कर दिया मुझों क्यों काई को स्विजर लेंड से ओफर आया है कि पाओ भाजी कैसे बनाते हैं ठोक्रे का पर औरतों की हेर क्लिप तबेले से काई को गोबर लेके बाहर जाके बेशता है थर्ड क्लास को माता जी सक्सेस्फुल चौर बनना सबके बस की बात नहीं है नहीं इसके लिए तो तुझे नोबल प्राइज मिलना चाहिए चौर कहीं का माता जी छोटे चौर मेरे फुटों तुभी आजा यह सेट जी आपकी मम्मी ने खाने में कीमा बनाया तरी प्रॉबलम क्या है समझने की कोसिस करो कीमा देख के रहीम की आत्मा की भूग जाग गई तो क्या करेंगे तो जागने देना अरे सूँ आपको डर नहीं लगता यह तमारी पत्नी जह है जब मैंने रह अगली बार मेरा कीमा बनेगा यूज में इट में मैं तो कहता हूं रहीम नहीं उसकी पूरी फैमेली खाने के लिए अपना मू बन रख मतलब जुबान काट देंगे सिट बहू पेशल मट्टू बिरियानी बनाई है अलेले बरी यो बिरियानी सर मेरा तो उपवास है आपक मेली के साथ लास्ट खाना मुबारको अरेस्ट नहीं किया हाथ ती चरक मेरे को बिरियानी बहुत पसंद है आपको कई से पता सन्ने मुझे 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 भी थोड़ा खाना किलाओगी देओ छूडिक रहा खाना दें डर गया नहीं खाने के बाद क्या होगा सोच के डर र मुटा भाई भी कौन खा रहा है मैडम या रहिम भाई तू चुप-चुप खाना मरी गया है हड़ी को कुट्टे की तरा क्यूं खा रहा है सर खाने की कोसिस में कर रहा था लेकिन आवाज वहां से आई होरर सो स्टार्ट हो गया है देखो